नमस्कार स्टार अभी तक चैनल में आपका स्वागत है खबर गंगा नदी में बड़े जलस्तर के बाद बाढ़ के पानी में दूब कर लापता हुए तीन बच्चों से संबंदित है मुफसिल थानक शेत्र से लापता किशोर का शब मिलने का सिलसिला शनिवार की सुबल से श मामला जैसे ही गाव में फैली वैसे गाव देखने के लिए तूट पड़ा ग्रामीन अपने स्तर से रात भर प्रयास किया लेकिन सफलता नहीं मिली शनिवार की सुबह में ग्रामीनों ने एनेच 80 सड़क जाम कर एंडियारेफ टीम की मान कर रहे थे तब तक ग्रामीनों न तीसरे किशोर आदित्य कुमार को निकाला नहीं गया था दो किशोर प्रेश पासवान और आदित्य कुमार दोनों चचेरा भाई है तीनों दोस्त वर्बनों में पढ़ता था तीनों किशोर अपने अभिभावक को यह कहकर शुक्रवार की शाम 3 बजे निकला था कि जाती आवासी प्रमान पत्र स्कूल जामा करने के लिए जा रहे है अच्चानक तीनों किशोर का गंगा नदी के बड़े जलस्तर की पानी के कारणा आए बाल की पानी में दोस्तों संसनान करने चला गया तीन सनान करने लगा और चौथा दोस्त सभी का साइकल और कपड़ा देख अब दूसरे बच्चे के सब को तेजी से तलाश क्या जा रहा है बताया जाता है कि टीम रेस की ओपरेशन मेरा हूने के बाद बंद कर दिया क्या कहते है पीरित के परिजन एवं एंडियारेफ की टीम को लेकर अब नए तरह के डिमान भी उठे लगा है कि साहिब गंज में एंडियारेफ की टीम रहनी चाहिए बार्ट साहिब गंज में आती है और टीम एंडियारेफ की देव घर में रहती है क्या कहते हैं ग्रामीन चलिए सुनते हैं रिपोर्ट स्टार अभी तक पांच बजे हटिया में हम सब्जी खरीज रहे थे तो सब्जी बाला के पास फोन आया वही बोला कि गाउं का दूतिन लवका डूब गिया है जब हम खोजने लगे लवका को तो नहीं मिला तब चपल मिला यहां घाट पर उसका और गंजी मिला तो बच्चा क्या करते हैं हम लुग को तो गुल कि नहीं हूँ तो बोला की जार जाती निबास का फर्म लेने हम से पैसा भी लिया टा तिसे धरवा गिया कभी तो नहीं आता था गंगे निपर नेकला। पिछले साल भी एक दो बच्चा दूब के मरा था मतलब लगतार कई साल सा ऐसा घटना हो रहा है और इंडियारेफ का टीम मतलब यहां पे नहीं है इसलिए हम सरकार से और परसासन से निवेधन करेंगे यहां इंडियारेफ का एक टीम रहे धन्यवाद